हेलो दोस्तों, मैं जयकांत सैनी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BharatIQ में। हम डिस्कस कर रहे हैं Rajasthan Patrika newspaper Jaipur edition 23 October। तो बने रहिए इस वीडियो में साथ तक। There is lot to know and lot to discuss. तो आइए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। पेज नंबर हम तो बात की जा रही है विदेशियों से भारत आने के लिए कोविड नाइन्टीन के दौरान 25 जब मार्च को लॉकडाउन घोषित किया गया था तो तब से रोक लगा दी गई थी। तो अभी इसको खोल दिया गया है वीज़ा के लिए। तो यहाँ पे न्यूज़ इसकी कवर की गई है कि विदेश से आने वाले लोगों के लिए अभी खोल दिया गया है भारत के लिए, तो वीज़ा बनवा सकते हैं वो, लेकिन पर्यटकों पर अभी भी प्रतिबंध रहेगा, यानी कि पर्यटकों को अलाउ नहीं किया गया है भारत के अंदर कोविड नाइन्टीन के कारण। तो ये अनलॉक 5.0 जो उन्होंने किया है उसके दौरान ये कुछ डिसीजंस लिए इन्होंने। तो इसके संबंध में दो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रोग्राम है जो मैं आपको डिस्कस कर चुका हूँ, एयर बबल और वंदे भारत मिशन। अब आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि एयर बबल मिशन क्या है और वंदे भारत मिशन क्या है। मैं कई बार आपको बता चुका हूँ, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है कोविड नाइन्टीन के दौरान और ये बहुत ही ज़्यादा चर्चा में भी रहे थे, तो इंपॉर्टेंट है, आपको जानना जरूरी है। आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। पेज नंबर हम पर बात की जा रही है, ये क्या बात की जा रही है, केंद्र सरकार किसानों को जल्द देगी खाद सब्सिडी। खाद मतलब खाद्य नहीं, खाद यानी कि जो उर्वरक जो होते हैं हम फर्टिलिटी करने के लिए डालते हैं जो भी चीज़ें, उसके लिए अब सब्सिडी देगी सरकार, देने जा रही है सीधे किसानों को। तो क्या चीज़ें हैं इसके संबंध में देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ें कुछ। तो केंद्र सरकार ये बात बोल रही है कि हम किसानों को खाद अनुदान देंगे, डायरेक्टली उनके अकाउंट में जाएगा ये। ये होगा पाँच हज़ार रुपये, पच्चीस सौ रुपये रबी की फसल के लिए और पच्चीस सौ रुपये खरीफ की फसल के लिए। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए रबी की फसल कब बोई जाती है और खरीफ की फसल कब बोई जाती है, आपको आइडिया होना चाहिए। और एक एक एग्जाम्पल मेरे को रबी की फसल और खरीफ का फसल, खरीफ की जो फसल होती है उसका भी दीजिए कमेंट बॉक्स में। अब ये जो पैसा है सीधा किसानों के खाते में जाएगा, डायरेक्ट उनके उसमें अकाउंट में जाएगा, जो कि सीधा बेनिफिट जाएगा, किसी के थ्रू नहीं जाएगा। ये पहले कई बार जो कंपनी कंपनी जो होती है उर्वरक बेचने वाली, उनको भी दिया गया ये फ़ायदा ताकि वो सस्ते में प्रोवाइड कराएं किसानों को, लेकिन अब ये सीधा पैसा किसानों को जाएगा। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट एक बॉडी का बात आती है, C A C P, cost cost for agriculture cost and price, cost for sorry commission for agriculture cost and price, इसका नाम फुल फॉर्म है commission for agriculture cost and price. ये कृषि मंत्रालय के अधीन आता है और एक संवैधानिक निकाय है। कृषि मंत्रालय का पूरा नाम मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए क्या नाम है कृषि मंत्रालय का वर्तमान में। अब ये काम क्या करता है, सी ए सी पी अपनी रिकमेंडेशन देता है कि किस फसल की कितनी एमएसपी होगी। एमएसपी क्या होती है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, जिसको गवर्नमेंट मतलब एक एक सपोर्ट देती है किसानों को, जिससे कि उनको वाजिब मूल्य मिल सके अपने उत्पाद का। तो एमएसपी का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। तो सी ए सी पी का काम है कि एमएसपी के लिए अपनी सलाह देना, अपनी रिकमेंडेशन देना। अब ये 23 फसलों को देकर अपनी अपनी सलाह देता है। वर्तमान में 23 फसल हैं जिनको लेकर कि सीएसीपी अपनी सलाह देता है एमएसपी को लेकर कि कितनी एमएसपी इनकी होगी, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि सीएसीपी ने सलाह दी है तो सरकार मान ही लेगी। अब फाइनल डिसीजन लेती है सीसीईए, यानी कि cabinet committee on economic affair. इसकी अध्यक्षता करते हैं पीएम मोदी जी जो है वर्तमान में। तो सीसीईए फाइनल डिसीजन लेती है कि किस फसल का कितना एमएसपी निर्धारित करेंगे वो लोग। तो सीएसीपी देती है अपनी रिकमेंडेशन सी सीसीईए को, सीसीईए निर्धारित करती है किस फसल का कितना एमएसपी होगा। तो फाइनल बॉडी यहाँ पे सीसीईए होती है, ये आपको जानना जरूरी है। अब हम देख लेते हैं कौन कौन सी इसमें फसल है, एक थोड़ा सा नज़र डाल लेते हैं। तो सीएसीपी रिकमेंड करता है, मैं बता चुका हूँ तेईस अभी वर्तमान में कमोडिटीज हैं यहाँ पे। तो सात तो यहाँ पे सीरियल्स हैं, paddy, wheat, maize, sorghum, pearl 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 millet, barley, ragi. पांच यहाँ पे पल्सेज ली गई हैं, ग्राम, तूर, मूंग, उड़द, लेंटिल। सात यहाँ पे ऑयल सीड ली गई हैं, ground nut, rape seed, mustard, soybean, sesame, sunflower, sun safflower और निगर सीड। चार कॉमर्शियल क्रॉप यहाँ पे ली गई हैं, copra, sugar cane, cotton, raw jute. तो ये कुछ यहाँ फसलें हैं जो मैं आपको बता चुका हूँ। तेईस फसल आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट फैक्ट है, पूछा सकता है एग्जाम के अंदर। पेज नंबर पे बात की जा रही है, एक वॉर हेड है, एक युद्धपोत है जिसका नाम है कावराती। तो इसका जो फॉर्मल अभी ये शा, फॉर्मली शामिल हो गई है, औपचारिक रूप से भारतीय नौसेना में शामिल हो गई है कावराती, इसका नाम आपको पता होना चाहिए। तो आईएनएस कवरत्ती जो है औपचारिक रूप से भारतीय नौसेना में शामिल हो गई है। नौसेना के अध्यक्ष का नाम आपको पता होना चाहिए, मनोज मुकुंद नरवणे का नाम है, इंपॉर्टेंट है ये। ये प्रोजेक्ट 28 के तहत बनाया गया है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ आपको पता होना चाहिए। आईएनएस कवरत्ती जो बनाया गया है वो प्रोजेक्ट 28 के तहत बनाया गया है और आईएनएस कवरत्ती एक एंटी सबमरीन वॉरफेयर है। तो एंटी सबमरीन वॉरफेयर क्या होता है मैं आपको बताऊंगा अभी। तो ये क्या है कि जो दुश्मन देश की ये कोई भी पनडुब्बी जो होती है उसको जिस ख़त्म करने में, उसको ट्रैक करने में सक्षम है। मतलब कहाँ पे आपने देखा हो पनडुब्बियाँ पानी के अंदर भी चली जाती हैं, समुद्र के अंदर दिखती नहीं है वो, लेकिन ये जो है आईएनएस कवरत्ती तो उसको ढूंढ निकालेगी, उसको डिस्ट्रॉय कर देगी, तबाह कर देगी, बर्बाद कर देगी। इसीलिए ये एक एसेट तैयार हो गया है भारतीय नौसेना के लिए। तो इसको डिजाइन किसने किया है? Indian navy in house organisation है, यानी कि भारतीय नौसेना की ही एक ऑर्गेनाइजेशन है। इसका नाम क्या है? डायरेक्टरेट ऑफ नेवल डिजाइन। तो इसने इसको तैयार किया है, डायरेक्टरेट ऑफ नेवल डिजाइन ने आईएनएस कवरत्ती को, राइट। ये आप देख सकते हैं आईएनएस कवरत्ती का पिक्चर है यहाँ पे। तो ये अभी जैसे कि ये समुद्र है यहाँ पे, तो जो सबमरीन मिसाइल आती हैं, पनडुब्बियाँ जो होती हैं इसके नीचे जाती हैं, ऊपर आ जाती हैं, तो उनको ये ढूंढ निकालेगा कहाँ पे घूम रही है, क्या घूम रही है, ट्रेस करेगा, इसके पास ऐसी तकनीक है और यहाँ से उसको अटैक करके ख़त्म कर देगा। तो ये इसकी इसकी सक्षमता है, इसकी काबिलियत है इस कवरत्ती की, आईएनएस जो है। देखते हैं आगे। तो पेज नंबर में बात की जा रही है, ये बात की जा रही है विधानसभा व लोकसभा के चुनाव खर्चे हेतु खर्च की सीमा बढ़ाई गई है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, पॉलिटिक्स संबंधी न्यूज़ है यहाँ पे। तो खर्च को लेकर के बहुत ज़्यादा चर्चाएं रहती थी। 2014 के बाद से ये चर्चा चल रही थी कि विधानसभा लोकसभा जो इलेक्शन होते हैं उनके लिए खर्च बढ़ाया जाए, क्योंकि समय भी बढ़ गया है, महंगाई भी बढ़ गई है, तो इसको लेकर के थी। तो अभी ये बिहार इलेक्शन से पहले ही इन्होंने विधानसभा के लिए तीस लाख अस्सी हज़ार कर दिया गया है खर्चा भी, खर्च की लिमिट ये कर दी गई है, और लोकसभा के लिए सतहत्तर लाख कर दिया गया है। तो पूछा जा सकता है, फैक्ट है, इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे एक कानून भी है, जनप्रतिनिधि कानून उन्नीस सौ इक्यावन, ये इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए, जो कि ये जितने भी एम एल एज, एम पीज होते हैं यहाँ पे इस कानून के तहत आते हैं, ये इस कानून के तहत। तो अभी ये सीमा इनकी इतनी कर दी गई है, अगर कोई इस सीमा को पार कर, इस सीमा को ब्रेक करता है, इस सीमा से ज़्यादा खर्च करता है, तो चुनाव आयोग उस पर पाबंदियाँ लगाता है, चुनाव आयोग उसके ऊपर एक्शन लेता है। तो ये पूरा का पूरा सिनेरियो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। दो हज़ार चौदह के बाद से अब ये सीमा इसकी बढ़ाई गई है। पेज नंबर तीन पे बात क्या की जा रही है यहाँ पे, ये Rajasthan में जो तेल से संबंधी बात है, तेल की जो खोज की गई है Rajasthan में, उसके संबंध में बताया गया है, कुछ फैक्ट है ये। तो Rajasthan में तेल के कई सारे भंडार मिले हैं, जिनके जो नाम हैं, भंडारों के नाम वो देवियों के नाम पे रखे हैं। ये अच्छी बात है, Rajasthan में देवियों के नाम पे शुरुआत की गई है। तो देख लेते हैं वो क्या क्या नाम है। तो पहला नाम है सरस्वती, मंगला, भाग्यम, शक्ति, ऐश्वर्या, वंदना, रागेश्वरी, कामेश्वरी, लक्ष्मी, गौरी और विजया। अब मेरा आपसे यहाँ पर प्रश्न है कि जितने भी ये नाम मैंने बताए हैं, आप मेरे को बताइए कि कौन सा नाम किस राज्य के अंदर ये पाया गया है, राइट। ये मतलब जो ऑयल फील्ड्स जो खोज की गई है तो उनके बारे में बताया है, सरस्वती, मंगला जितने भी हैं ये। तो आप मेरे को ये बताइए कि ये जो भी जितने भी नाम हैं ये किस किस जिले से संबंधी है, ये नाम जितने भी दिए गए हैं ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। अब एक देख लेते हैं पिक्चर। अब क्या होता है कि जनरली लोगों में कंफ्यूजन रहता है रिफाइनरी को लेके और ऑयल फील्ड को लेकर के। तो ये तो है रिफाइनरी की पिक्चर और ये है ऑयल फील्ड की पिक्चर, यानी कि यहाँ से क्रूड ऑयल हम लोग निकाल रहे हैं, जैसे कि हम विदेशों से आयात करते हैं अभी तक तो हम, तो अब यहाँ से हम क्या निकाल रहे हैं, कच्चा तेल। अब ये कच्चा तेल जो है यहाँ पे लेके आया जाएगा रिफाइनरी में, इसको रिफाइन किया जाएगा, इससे कई सारी चीज़ें बनाई जाएंगी, जैसे कि पेट्रोलियम, डीजल, ग्लिसरीन, पेट्रोल, ये कई सारे उत्पाद इससे बनाए जाते हैं और रिफाइनरी के अंदर सारा का सारा काम चलता है। इसीलिए इन दोनों में ये बेसिक फ़र्क है कि क्रूड ऑयल तो इस फील्ड से निकालना है, ये जो मैंने आपको मंगला भाग्यम फील्ड बताई थी वहाँ से निकाल कर और फिर रिफाइनरी में लाया जा रहा है। बाड़मेर पचपदरा में रिफाइनरी जो बनाई गई है इसीलिए बनाई गई है ताकि वहाँ से जो फील्ड है वो क्रूड ऑयल निकाल करके और आसानी से जल्दी से जल्दी रिफाइनरी तक इनको पहुँचाया जा सके। तो ये इनमें चीज़ें होती हैं कि किस तरीके से क्या निकालें। जैसे एक सिंपल सा अपन देखते हैं दूध होता है, दूध से पनीर बनाते हैं, खोआ बनाते हैं, और इत्यादि कई दही बनाते हैं, कई प्रकार की ऐसी चीज़ें बनाते हैं। तो इसी तरीके से क्रूड ऑयल से भी कच्चा तेल जो होता है उससे कई प्रकार के उत्पाद बनाए जाते हैं रिफाइनरी के अंदर, और यहाँ से इसको लाया जाता है। इसीलिए बाड़मेर में बना दिया गया है रिफाइनरी को, ताकि सारी की सारी जितनी फील्ड है वहाँ से आसानी से कच्चा तेल लाया जा सके और जल्दी से जल्दी रिफाइनरी तक पहुँचाया जा सके, ताकि छीजत कम हो, किसी भी प्रकार से इन चीज़ों को रोका जा सके। तो ये इंपॉर्टेंट है। और आप बाड़मेर रिफाइनरी भी देख लीजिएगा एक बार, प्रश्न बन सकता है पचपदरा रिफाइनरी से, मैं पहले भी उसको डिस्कस कर चुका हूँ अपने डिस्कशन में। पेज नंबर पाँच बात की जा रही है, ये बात की जा रही है चंद्रभागा कार्तिक मेला। चंद्रभागा कार्तिक मेला हर वर्ष झालावाड़ के अंदर लगता है, इंपॉर्टेंट है, पूछा गया एग्जाम के अंदर, आर्ट एंड कल्चर संबंधित न्यूज़ है। तो ये मेला हर वर्ष लगता है, लेकिन इस बार कोरोना के चलते नहीं लगेगा ये मेला। तो ये बता रहे हैं, देखिए आप, 324 साल में पहली बार इस प्रकार की परंपरा टूटेगी, तो इंपॉर्टेंट मेला बन जाता है आर्ट एंड कल्चर के हिसाब से, पूछा सकता है एग्जाम के अंदर। पेज नंबर छः पे बात की जा रही है, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है यहाँ पे ये ये एमएसपी संबंधी न्यूज़ है, ये कृषि कानून संबंधी न्यूज़ है, मैं एक बार बता देता हूँ आपको। ये देख सकते हैं, केंद्र और राज्य के बीच एक नए विवाद का जन्म, पंजाब में एमएससी से कम पर गेहूं और धान खरीदने पर अब सजा। तो ये पंजाब में एक अभी विधेयक ला करके पास कर दिया गया है पंजाब की असेंबली के द्वारा। वहाँ पर अरुण कुमार त्रिपाठी ने एक लेख लिखा है ये, तो ये पूरा का पूरा एडिटोरियल है। तो अब मैं आपको समझा देता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अभी हाल ही में आपको पता होगा केंद्र सरकार ने तीन कृषि एक्ट बनाए हैं जिनका कि बहुत ज़्यादा विरोध चल रहा है, बहुत ज़्यादा चर्चा में है ये विरोध, क्योंकि ये किसान विरोधी बताए जा रहे हैं तीनों के तीनों कानून। तो इस विरोध के स्वरूप पंजाब ने एक विधेयक पारित किया है। तो उस विधेयक में क्या किया है कि एमएसपी से कम पर यदि कोई गेहूं और धान को खरीदने वाले व्यक्ति को सजा का प्रावधान कर दिया है, यानी कि कोई भी व्यक्ति यदि पंजाब में आके एमएसपी से कम पर धान या गेहूं खरीदेगा तो उसके लिए सजा का प्रावधान कर दिया है। ये पंजाब की असेंबली ने एक एक्ट पारित कर दिया है वहां पे, किसके अगेंस्ट में, जो कि तीन नए एक्ट केंद्र सरकार संसद ने बनाए थे, राइट। अब और देखते हैं चीजें। अब ये जो कृषि का विषय है ये आपको पता होना चाहिए कि राज्य का विषय है, ये आपसे पूछा जाता है एग्जाम के अंदर। यानी कि जो तीन सूचियां हैं विषय की, संघ सूची, समवर्ती सूची और राज्य सूची, तो उन तीन सूचियों में से जो राज्य सूची है उस विषय में आता है कृषि जो सब्जेक्ट है, राइट। अब मेरा कमेंट बॉक्स में आपसे प्रश्न ये है कि ये जो तीनों सूचियां हैं किस अनुसूची के तहत आती हैं। भारतीय संविधान में बारह अनुसूचियां हैं, तो उनमें से किस अनुसूची के तहत ये जो अनुसूचियां हैं, ये जो विषय हैं राज्य सूची के और समवर्ती सूची के, ये किस अनुसूची के तहत आते हैं। अब देख लेते हैं इसमें अनुच्छेद 248 क्या बात करता है। ये बात करता है कोई भी यदि अविशिष्ट मामला होता है तो उसकी जो पावर है वो संसद के पास होती है कानून बनाने की। जैसे कि फिलहाल में साइबर क्राइम की हम बात करते हैं, उसको लेकर कोई कानून नहीं है, कहीं पर नहीं लिखा गया है, नई चीज़ निकल के आई है, तो इस पर कानून को अधिकार संसद को होता है, पहला अधिकार, राइट। फिर आता है अनुच्छेद दो ये क्या बात करता है, तो मतलब ये सारी की सारी चीज़ें इसलिए समझा रहा हूँ कि कृषि जो है राज्य का विषय है, लेकिन केंद्र सरकार ने इस पर कानून मतलब संसद ने इस पर कानून कैसे बना दिया है, तो आप ये समझिए, बड़े अच्छे से आपको समझ में आएगा। तो अनुच्छेद दो सौ उनचास क्या कहता है कि कभी राष्ट्रीय हित का कोई मामला है, खास मामला है, तो उसको लेकर भी संसद कैसे कानून बनाएगी। अब राष्ट्रीय हित का मामला है लेकिन ये राज्य सूची का विषय है। अब ये समझिए, कोई राष्ट्रीय हित का मामला है लेकिन वो राज्य सूची का विषय है, तो इसमें क्या होगा कि राज्यसभा एक विशेष बहुमत से उस मामले को संसद में लाएगी और कानून बना देगी उस पर, जो कि एक साल तक मान्य होगा। ये अनुच्छेद दो सौ उनचास कहता है। अनुच्छेद दो सौ पचास क्या कहता है, यदि नेशनल इमरजेंसी लगी हुई है, तीन सौ बावन के तहत लगती है राष्ट्रीय आपातकाल, तब भी राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है संसद, ये अधिकार होता है संसद को। ठीक है। दो सौ बावन अनुच्छेद क्या कहता है कि जब कोई राज्य संसद से अनुरोध करे कि आप हमारे लिए कानून बनाइए राज्य के लिए, तब भी संसद उनके लिए कानून बना सकती है, लेकिन वो कानून केवल उस राज्य पर ही लागू होगा। दो सौ तिरपन अनुच्छेद क्या बात करता है कि यदि कोई इंटरनेशनल महत्व का मामला हो लेकिन राज्य सूची का विषय हो वो, तो भी संसद इस पर कानून बना सकती है। मतलब कोई मामला है कि राज्य सूची का विषय है लेकिन वो है इंटरनेशनली में, मतलब इंटरनेशनल लेवल पे अपनी इंपॉर्टेंस रखता है, तो अनुच्छेद दो सौ तिरपन के तहत संसद उस पर भी कानून बना सकती है। अब ये जो कृषि कानून बनाया गया है राज्य सूची का विषय है, लेकिन इसको कैसे बनाया गया है, तो समवर्ती सूची की एक प्रविष्टि है, एक एंट्री है, उसमें एंट्री संख्या है तैंतीस, इसका बहुत ज़्यादा उल्लेख है। तो केंद्र सरकार ने समवर्ती सूची की प्रविष्टि संख्या तैंतीस का फायदा उठाते हुए ये जो तीनों के तीनों एक्ट बनाए हैं कृषि संबंधी, ये इन्होंने बनाए हैं केंद्र सरकार ने संसद द्वारा ये जो एक्ट बनाए गए हैं, तीन कानूनी, तीन कानून बनाए गए हैं कृषि संबंधी, ये समवर्ती सूची में प्रविष्टि संख्या तैंतीस आपको पता होना चाहिए। इसके आधार पर तीनों के तीनों कानून बनाए गए हैं, अन्यथा जो कृषि विषय है वो राज्य सूची का विषय है। आप बहुत इसको याद रख लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब ये अनुच्छेद एक सौ तैंतीस की बात की गई है इस एडिटोरियल में, वो क्या बात की गई है कि अनुच्छेद एक सौ तैंतीस के तहत सुप्रीम कोर्ट का एक क्षेत्रीय अपीली अधिकार होता है, मतलब कि आप अपील कर सकते हो हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में। तो बताया ये जाता ये जा रहा है कि ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट तक जा सकता है कृषि कानून को लेकर के, क्योंकि इसका विरोध पूरे भारत के अंदर चल रहा है कि इसको किसान विरोधी बताया जा रहा है कि वहाँ पर किसानों का शोषण होगा, वो एमएसपी से कम मूल्य पर अपने उत्पाद को बेचेंगे, वो मजबूर हो जाएंगे उसको बेचने के लिए। तो सारी की सारी चर्चाएं चल रही हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे आर्टिकल और फैक्ट आप नोट कर लीजिएगा। ये मैंने एक पिक्चर लिया है यहाँ पे, जर्मनी के कोलोन का है ये पिक्चर, जर्मनी में कोलोन शहर है, वहाँ से ये पिक्चर लिया है मैंने, बहुत ही अच्छा पिक्चर है ये। तो गांधी जी के तीन बंदर ये दिखाए हुए हैं और एक व्यक्ति है मास्क पहन करके। तो सबसे पहला मेरा प्रश्न आपसे ये है कि जर्मनी की राजनीतिक हेड कौन है वर्तमान में, ये मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइए आप। अब ये जो तीन बंदर हैं, ना बुरा बोलो ना बुरा सुनो ना बुरा देखो, ये गांधी जी ने एक सिंबॉलिक चीज़ बताई थी कि आप इस प्रकार से चीज़ें ना करो, लेकिन व्यवहारिक जो इसका प्रयोग है वो क्या है कि गांधी जी ये कहना चाह रहे हैं इसके थ्रू कि आप अपना जो भी काम कर रहे हो पूरी पूरी शिद्दत से, पूरी मेहनत से कीजिए, पूरी पूरी की पूरी पॉजिटिविटी से कीजिए, ताकि आप बेहतर उत्पादन कर सकें, आप मतलब एक सार्थक काम कर सकें, आप अन्यथा मतलब दूसरी बातों में मतलब अपना समय व्यर्थ ना करें। तो इसलिए एक सिंबॉलिक जेस्चर दिया है, बहुत सिंपल वे में दिया उन्होंने, क्योंकि बंदर सभी लोग जानते हैं और इस प्रकार से उन्होंने ये बताया है कि बुरा मत बोलो, बुरा मत सुनो, तो बहुत सिंपल हो जाता है, मतलब एक आम इंसान भी समझ सकता है कि वो क्या कहना चाह रहे हैं। एक्चुअली इसका मतलब यही है, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि आप कुछ भी गलत नहीं देखेंगे, कुछ भी गलत नहीं सुनेंगे, ये तो व्यवहारिक बात है, आपको सुनने को मिलेगी, सुन दिखने को भी मिलेगी गलत चीज़ें, लेकिन उनका मकसद यही है यहाँ पे कि आपकी जो आपका जो टास्क है, आप वहाँ पे अपना दिमाग लगाइए, वहाँ पे अपना काम कीजिए, व्यर्थ की बातों में समय बर्बाद ना कीजिए, ताकि आप प्रोडक्टिविटी बेहतर कर सकेंगे। गांधी जी की जो फिलॉसफी थी वो भगवत गीता से प्रभावित थी। भगवत गीता में धर्म, धर्म का मतलब लोग समझते होंगे पूजा करना, मंदिर जाना, ये धर्म है सारा कुछ नहीं। धर्म का मतलब जो है भगवत गीता है वो बताया है वहाँ पे, स्वकर्तव्य का पालन करना, नैतिकता रखना, सदाचार रखना, ये सभी धर्म की परिभाषा है जो कि गांधी जी ने भी वहाँ से स्वीकारी है और गांधी जी अपनी फिलोसफी में इन बात को करते भी हैं। वहाँ पे भी इन्होंने बताया स्वयं कर्तव्य का पालन करना। तो ये सारी की सारी चीज़ें गांधी जी के तीनों ये जो सिंबलिक जेस्चर दिए हैं यहाँ पे इन्होंने कि तीनों बंदर जो बताएं, तो उनका मतलब वो ये है कि आपका जो कर्तव्य है उसका पालन कीजिए, व्यर्थ अपना समय बर्बाद ना कीजिए, अन्य व्यर्थ कामों में अपनी चीज़ें, अपनी एनर्जी बर्बाद नहीं कीजिए, पॉजिटिव काम कीजिए आप। तो ये सारी की सारी मुझे अच्छा लगा ये पिक्चर, इसलिए मैंने इसको शामिल किया है यहाँ पे। पेज नंबर नौ पे बात की जा रही है, ये क्या बात की जा रही है कि अभी जो एक्सपोर्ट है ये दोबारा से पटरी पर लौटने लगा है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के कारण सारी चीज़ें ठप पड़ गई थी। तो यूएन वैश्विक व्यापार पर अपनी एक रिपोर्ट जारी करता है। ये जो रिपोर्ट जारी करता है ये है अंकटाड। अंकटाड एक ऑर्गेनाइजेशन है। तो United Nations Conference on Trade and Development ये इसका फुल फॉर्म है और इसका गठन जो हुआ था उन्नीस सौ चौंसठ में हुआ था। इंपॉर्टेंट है, आप नोट कर लीजिएगा, पूछा जा सकता है क्योंकि निर्यात बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ था। तो इसका मुख्यालय जो है जेनेवा के अंदर है और इसके अध्यक्ष का नाम है मुकीसा कितुई। आप इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा, इसके अध्यक्ष का नाम मुकीसा कितुई है, मुख्यालय जेनेवा, उन्नीस सौ चौंसठ में गठन हुआ था इसका। तो ये वैश्विक व्यापार रिपोर्ट एक जारी करता है। ये पेज नंबर नाइन पे स्पोर्ट संबंधी न्यूज़ है यहाँ पे। तो विश्व जूनियर चैंपियनशिप 2020 जो कि न्यूजीलैंड में होने वाली थी, इसे अभी रद्द कर दिया गया है। तो पूछा सकता है आपसे प्रश्न कि विश्व जूनियर चैंपियनशिप कहाँ होने वाली, 2020 न्यूजीलैंड के अंदर होने वाली थी। तो यहाँ पर इसकी ये न्यूज़ कवर की गई है, इंपॉर्टेंट है। पेज नंबर दस से बात की जा रही है, यूनिसेफ ने अभी एक रिपोर्ट पब्लिश की है यहाँ पे, बहुत ही एक, एक मतलब खतरनाक एक संकेत दिए है यहाँ पे। तो रिपोर्ट का नाम है, आप याद कर लीजिएगा, इसका नाम है global estimate of children in monetary poverty. UNICEF ने रिपोर्ट जारी की है। इसमें क्या बात की है इन्होंने कि छः में से एक बच्चा घोर गरीबी में जी रहा है। और ये रिपोर्ट में अनुमान बताया है, कोविड नाइन्टीन से पहले की बात है ये, आप समझ सकते हैं कि कोविड नाइन्टीन से पहले का अनुमान है कि छः में से एक बच्चा घोर गरीबी में जी रहा है। तो अब तो मुझे लगता है कि छः में से शायद दो बच्चे या तीन बच्चे भी हो सकते हैं दुनिया के अंदर। तो ये बहुत ही आ, मतलब एक दुर्भाग्यपूर्ण एक संकेत है कि इस प्रकार से मतलब बच्चों की दुर्दशा है पूरी दुनिया के अंदर।
तो ये आपको इसके बारे में पता होना चाहिए कि इस प्रकार से यूनिसेफ ने एक रिपोर्ट निकाली है। रिपोर्ट ये आपको नाम पता होना चाहिए इसके बारे में और क्या थोड़ा सा बताया है ये आप बस याद रखिएगा, अन्यथा ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। रिपोर्ट के बारे में इंपॉर्टेंट है जो कि आपसे पूछी जा सकती है और कौन निकालता है इसे। पेज नंबर टेन में बात की जा रही है कुलभूषण यादव संबंधी न्यूज़ है यहाँ पे, तो बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा है ये मैटर कई सालों से, आपको पता होगा इसके बारे में। तो आईसीजे में कुलभूषण यादव की मौत की जो सजा सुनाई गई है पाकिस्तान के द्वारा, तो उसकी समीक्षा होगी। आईसीजे क्या है? इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है आईसीजे। इसका गठन 1945 में हुआ था और हेग नीदरलैंड के अंदर इसका हेडक्वार्टर है आईसीजे का। मेरा आपसे प्रश्न है, कमेंट बॉक्स में बताइए कि आईसीजे में भारत से कितने जज जा चुके हैं जो कि अपनी सर्विस दे चुके हैं, उनके नाम मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आईसीजे में कितने जजेस भारत के रहे हैं वहाँ पे। ये आप एक बेसिक फर्क देखिए, एक होता है आईसीजे, एक होता है आईसीसी, दोनों इंटरनेशनल लेवल की ऑर्गेनाइजेशन है। इसका फुल फॉर्म है international international court of justice और दूसरा इसका है international criminal court, right, ICC. ICJ का जो पार्ट है वो भारत है, लेकिन आईसीसी का पार्ट भारत नहीं है, मतलब आईसीसी के पार्ट ही नहीं है। और आईसीसी एक इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन है, जबकि आईसीजे यूएन का एक बॉडी है, राइट। तो ये जो है आईसीजे, इसका एस्टेब्लिशमेंट 1945-1946 में हुआ था। ये कहीं डेट का फ़र्क रहता है थोड़ा सा, क्योंकि गठन और एक्टिवेट होने में थोड़ी सी डेट चेंज हो जाती है, तो आपको कहीं 1945 या 1946 में देखा मिलेगा। आईसीसी बाद में बनाया, 2002 में बनाया ये। अब ये देख सकते हैं आप, ये ऑफिशियल कोर्ट है यूएन का, मतलब आईसीजे एक वर्ल्ड कोर्ट भी है, ऑफिशियल कोर्ट भी है, इसको वर्ल्ड कोर्ट के नाम से भी जाना जाता है। ये आप याद रखिएगा कि विश्व कोर्ट किसे बोला जाता है, आईसीजे को बोला जाता है। लेकिन आईसीसी जो है वो एक इंडिपेंडेंट कोर्ट है, ठीक है ना। तो यूएन इसको रेफर भी कर सकता है मामले, और ये इंडिपेंडेंट जो इसकी पार्टीज हैं इसकी जो, वहाँ से भी मैटर को ये उठा सकता है। इसका इनके दोनों के हेडक्वार्टर हेग नीदरलैंड के अंदर है, ये सेम बात है इनके अंदर। लेकिन टाइप्स ऑफ केसेस क्या आते हैं, तो आईसीजे के पास आते हैं कंटेंटियस कंटेंशियस जो मैटर है बिटवीन पार्टीज और एडवाइजरी ओपिनियंस, जैसे कि देशों के बीच में जो मैटर है जिनके बीच विवाद चल रहा है वो मैटर यहाँ पे आते हैं। और आईसीसी में आते हैं criminal prosecution of individuals, individuals यानी व्यक्तिगत की क्रिमिनल जो प्रोसिक्यूशन है उसको लेकर के मैटर आते हैं आईसीसी के पास। सब्जेक्ट मैटर हम देख लेते हैं क्या है इसमें। यहाँ पे सोवरेनिटी यानी संप्रभुता आती है, बाउंड्री लेकर इश्यू आते हैं, मैरीटाइम को लेकर डिस्प्यूट आते हैं, ट्रेड यानी व्यापार, नेचुरल रिसोर्सेज नेचुरल रिसोर्सेज को लेकर आते हैं, ह्यूमन राइट यानी मानव अधिकार, ट्रीटी को वायोलेशन किया है किसी ने, treaty interpretation interpretation and more, काफ़ी सारे और भी सब्जेक्ट हैं इसके अलावा। तो सारे के सारे सब्जेक्ट मैटर हैं आईसीजी के। अब आईसीसी में क्या आता है, जिनोसाइड, मतलब कि जहाँ पे कि कई सारे लोगों को मार दिया जाता है, जिनोसाइड वहाँ पे आता है, नरसंहार जिसको हम बोलते हैं हिंदी में। क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी यानी कि मानवता के विरुद्ध कोई क्राइम किए हैं वो यहाँ पे आते हैं। वार क्राइम हो गए, क्राइम्स अग्रेशन हो गए, तो ये सारे के सारे मैटर आते हैं आईसीसी के पास। अब आईसीसी को यूएन फंड करता है जबकि आईसीसी जो है ये सेल्फ सस्टेन और इसकी जो जो इसकी पार्टी देश है वहाँ से इसको फंडिंग होती है। तो इस प्रकार से इनमें कुछ ये अंतर हैं, तो ये आप देख लीजिएगा, दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट बन जाते हैं क्योंकि आईसीसी की बात की गई है तो आईसीसी का भी थोड़ा बहुत आइडिया आपको होना चाहिए। पेज नंबर दस से बात की जा रही है, ये क्या बात की जा रही है, आईसी आइसलैंड की एक पीएम है, यूरोप की एक कंट्री है आइसलैंड। तो आइसलैंड की राजधानी याद रखिएगा रेक्जाविक इसकी राजधानी है और ये एक आइलैंड कंट्री भी है आइसलैंड, राइट। मैं दिखाऊंगा इसका मैप आपको अभी। तो यहाँ की पीएम है, प्राइम मिनिस्टर है कैटरीना इनका नाम है, याद रखिएगा, महिला एक अच्छी बात है और यूरोप का जो एक देश है। अब मैं आपको दिखाता हूँ उसका लोकेशन देखिए आप। तो आइसलैंड यहाँ पर स्थित है, यानी कि ये एक देश भी है और एक आइलैंड भी है। आइलैंड का मतलब है जो कि पानी से चारों ओर से घिरा रहता है उसे हम बोलते हैं आइलैंड। तो ये आइलैंड भी है और एक देश भी है। यूरोप ये आप देख सकते हैं, यूरोप का एक कंट्री है ये। यहाँ पे नॉर्वेन सी हो जाता है, इसके ऊपर ग्रीनलैंड सी हो जाता है, इसके वेस्ट में आप देख सकते हैं ग्रीनलैंड जो आइलैंड है वो है इसके इसके वेस्ट में। लेब्राडोर सी है यहाँ पे ग्रीनलैंड के साउथ में, और ये फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे इसके साउथ, इसके आइसलैंड के एक्सट्रीम साउथ में ये चालू हो जाता है फिर आपका अटला अटलांटिक ओशियन, यानी कि नॉर्थ और साउथ अटलांटिक ओशियन। ये कनाडा है और ये यूएसए है यहाँ पे। तो ये बेसिक आइडिया है। तो I hope कि मैप के थ्रू आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। तो अगर यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि और भी लोग इस प्रकार की वीडियोज़ का फ़ायदा उठा सकें। और यदि आप मुझे कुछ सुझाव देना चाहते हैं, कुछ इंप्रूवमेंट आप देना चाहते हैं कि आप वीडियो में कीजिए, तो आप मुझे भेज सकते हैं ईमेल के थ्रू या मेरे को कमेंट भी कर सकते हैं। तो इसी के साथ धन्यवाद और मिलते हैं अगली वीडियो में।